हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में आज आप सभी को मिश्र संक्रिया के सवालों को हल करना सिखाएंगे। तो आइए उदाहरण के माध्यम से सीखते हैं। यहाँ पर हमारा पहला सवाल है इकतालीस ऋण आठ गुणे चार भागे एक धन तीन। तो जब जोड़ घटाव गुणा भाग एक साथ दिया जाए तो हमने बताया कि भाग जोग सबसे पहले भाग करेंगे, इसके बाद गुणा, फिर गुणा के बाद जोड़ और जोड़ के बाद घटाव करेंगे अंत में। तो आइए हम पहले स्टेप में इसको भाग वाली संक्रिया को हल करते हैं। यहाँ पर चार में एक से भाग दिया गया है तो इसको सॉल्व करेंगे और शेष को ऐसे लिखेंगे। तो यहाँ हम लिखेंगे इकतालीस ऋण आठ गुणे, अब यहाँ चार में जब एक से भाग देंगे तो एक से किसी भी संख्या में जब भाग दिया जाता है तो उतना ही आता है, यहाँ चार आएगा, एक चौके चार हो जाएगा। अब धन तीन यहाँ लिख देंगे, यहाँ तीन लिख देंगे। इसके बाद अगले स्टेप में गुणा की संक्रिया को हल करेंगे। अब यहाँ गुणा चार में आठ का गुणा किया गया है तो गुणा कर लेते हैं, इकतालीस ऋण आठ चौक बत्तीस हो जाएगा। जब चार में आठ से गुणा करेंगे तो चार अठे बत्तीस हो जाएगा, धन तीन यहाँ लिख देंगे। भाग हो गया, गुणा हो गया। अब इसके बाद जोड़ेंगे। इसमें ध्यान देना है कि जब धन धन जोड़ते हैं, यहाँ इकतालीस है, यहाँ तीन है, तो इसको धन को एक साथ कर लेंगे। तो इकतालीस में जब तीन जोड़ेंगे तो इकतालीस और तीन हो जाएगा चौवालीस, यहाँ चौवालीस लिख देंगे, ऋण यहाँ बत्तीस लिख देंगे। अब इसके बाद अंतिम स्टेप में हम घटाव की संक्रिया कर देंगे। तो आइए इसको घटाते हैं। तो चार में से दो घटाएंगे तो ये दो आ जाएगा, और फिर यहाँ चार में से जब तीन घटाएंगे तो एक आ जाएगा यहाँ पर, यानी बारह हमारा आंसर होगा। तो इस सवाल का हल बारह आएगा। तो भाग, गुणा, फिर इसके बाद जोड़ और अंत में घटाव। तो भाग जोग की संक्रिया, भाग जोग के क्रम से हम ऐसे सवालों को सॉल्व कर लेते हैं। अब आइए अगला सवाल देखते हैं। अब ये रहा हमारा अगला सवाल, इसमें दिया है सात भागे सात धन नौ गुणे सात ऋण पैंतालीस। तो पहले स्टेप में हम भाग करेंगे। सात में सात से भाग दिया गया है, तो जब किसी संख्या में उसी संख्या से भाग दिया जाता है तो उसका मान एक आ जाता है। इसके स्थान पर हमने एक लिख दिया, धन नौ गुणे सात, ध्यान देना है बाकी सबको एक वैसे ही लिख देंगे, ऋण पैंतालीस। अब दूसरे स्टेप में हम गुणा वाली संक्रिया हल करेंगे। तो नौ में सात से गुणा किया गया है तो वहाँ इसको लिखेंगे दूसरे स्टेप में एक धन सात नौ तिरसठ यहाँ लिख देंगे, ऋण पैंतालीस यहाँ लिख देंगे।
अब तीसरे स्टेप में जोड़ते हैं। आइए इसको जोड़ते हैं। तिरसठ में एक जब जोड़ दिया जाएगा, तीन एक चार हो जाएगा, चौंसठ हो गया, चौंसठ ऋण पैंतालीस। अब इसको घटाएँगे हम, आइए घटाते हैं। यहाँ चार में से पाँच नहीं घटेगा तो उधार लेगा चौदह, तो चौदह में से पाँच घटाएँगे तो नौ आ जाएगा। अब यहाँ एक दहाई उधार दिया था तो यहाँ पाँच हो जाएगा, पाँच में से चार घटाएँगे तो एक आ जाएगा, यानी उन्नीस यही हमारा आंसर होगा। तो इस तरीके से इसको भी हम सॉल्व कर लेंगे। अब आइए अगला सवाल देखते हैं। अब ये रहा अगला सवाल, चार धन चार गुणे चार भागे चार। तो यहाँ पर पहले स्टेप में हम भाग वाला करेंगे। भाग में चार में चार से भाग दिया गया है, शेष को वैसे ही उतार लेंगे, चार धन चार गुणे। अब यहाँ चार में चार से जब भाग देंगे तो चार एक बार आएगा। यहाँ पर किसी भी संख्या में जब उसी संख्या से भाग दिया जाता है तो एक आता है। अब दूसरे स्टेप में गुणा कर लेंगे, चार में एक से जब गुणा करेंगे तो चार ही आएगा, तो यहाँ चार लिख देंगे, धन चार एक कम चार हो गया। अब इसके बाद तीस, तीसरे स्टेप में आइए जोड़ते हैं, तो चार में चार जब जोड़ेंगे तो चार चार आठ हो जाएगा, तो यानी आठ यही आंसर होगा इसका। इस तरीके से इसको भी हम सॉल्व कर लेंगे। अब आइए अगला सवाल देखते हैं। अब ये रहा अगला सवाल, यहाँ पर चार धन चार ऋण चार कोष्ठक में दिया गया है, भागे चार। तो जब कोष्ठक दिया गया हो तो सबसे पहले हम कोष्ठक को हल करेंगे। अब कोष्ठक के अंदर भी वही संक्रिया देखेंगे, अगर जोड़ घटाव गुणा भाग है तो सबसे पहले भाग होगा, फिर गुणा, फिर जोड़ और अंत में घटाव। अब यहाँ देख रहे हैं कि जोड़ और घटाव है, भाग गुणा नहीं है, तो पहले जोड़ लेंगे। आइए इसको जोड़ते हैं, तो चार में चार जोड़ेंगे तो चार चार आठ हो जाएगा, आठ में से फिर चार घटा लेंगे, अभी कोष्ठक किसको रहने देंगे, भागे चार यहाँ लिख देंगे। ध्यान देना है जब एक संख्या यहाँ बच जाए तो कोष्ठक समाप्त हो जाएगा। अब आठ में से चार घटाएँगे तो चार आएगा, अब एक संख्या आ गई, अब ये कोष्ठक हट गया, भागे चार यहाँ लिखेंगे। अब चार में चार से जब भाग दिया जाएगा तो उसका मान एक होगा। किसी भी संख्या में जब उसी भी संख्या से भाग दिया जाता है तो उसका मान एक होता है। तो इस तरीके से ब्रैकेट वाले भी सवाल को सॉल्व कर लेंगे हम, इसका एक आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ कि ये भी सवाल आपकी समझ में आ गया होगा। अब आइए एक और सवाल देखते हैं जो कोष्ठक का सवाल है। यहाँ पर जब कई कोष्ठक साथ दिए गए हों तो सबसे पहले हम रेखा कोष्ठक को सॉल्व करेंगे। रेखा कोष्ठक, इसलिए इसके बाद छोटा कोष्ठक, फिर मझला कोष्ठक, अंत में बड़ा कोष्ठक को। और कोष्ठक के अंदर अगर मिश्र संक्रियाएँ हैं तो उसमें वही तरीका अपनाएँगे, जैसे भाग पहले करेंगे, फिर इसके बाद गुणा, फिर जोड़, फिर घटाओ। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम रेखा कोष्ठक को तोड़ेंगे। तो यहाँ रेखा कोष्ठक में चार में से तीन घटाया गया है। तो आइए इसको पहले शेष को सब पहले ऐसे लिख देते हैं, दो ऋण ये हमारा बड़ा कोष्ठक है, यहाँ तीन ऋण, ये मझला कोष्ठक है, यहाँ छः लिखेंगे ऋण, छोटा कोष्ठक को यहाँ पाँच लिखेंगे ऋण। यहाँ यहाँ पर चार में से तीन घटाया गया है तो चार में से तीन घटाएंगे तो यहाँ एक आएगा। ये चीज़ ध्यान देना है। अब ये कोष्ठक बंद कर देंगे छोटा वाला, फिर मझला कोष्ठक लगा देंगे, फिर बड़ा कोष्ठक। अब आगे अगले स्टेप में हम हमने बताया कि कोष्ठक के अंदर जब एक संख्या आ जाती है तब कोष्ठक हमारा समाप्त हो जाता है। तो यहाँ दो लिखेंगे, यहाँ ऋण, अब यहाँ तीन लिखेंगे ऋण, फिर यहाँ छह लिखेंगे ऋण। अब पाँच में से चार एक घटाएंगे तो यहाँ चार आ जाएगा। कोष्ठक के बाहर ऋण चिन्ह है इसलिए यहाँ ऋण हो जाएगा। पाँच में से एक घटाएंगे चार। अब ये मझला कोष्ठक, छोटा कोष्ठक समाप्त हो गया, मझला कोष्ठक लगाएंगे। अब इसके बाद बड़ा कोष्ठक लगाएंगे। अब फिर इसके बाद यहाँ पर मझले कोष्ठक में छह में से चार घटाया गया है, तो आइए हम इसको घटा लेते हैं। यहाँ तीन लिखेंगे ऋण, छह में से चार जब घटाएंगे तो दो आ जाएगा यहाँ पर। अब कोष्ठक के बाहर ऋण चिन्ह है, अंदर धन है तो यहाँ ऋण हो जाएगा। फिर इसके बाद अब हमारा बड़ा कोष्ठक बाकी है, आइए बड़े कोष्ठक को भी सॉल्व कर लेते हैं। ऋण तीन में से दो घटाएंगे तो यहाँ एक आ जाएगा और कोष्ठक के बाहर ऋण चिन्ह है इसलिए यहाँ ऋण लगाएंगे। ध्यान देना है, अगर यहाँ ऋण चिन्ह आता तो हम यहाँ पर भी ऋण रहता तो यहाँ धन लगा देते, लेकिन यहाँ ऋण धन आ रहा है, कोष्ठक बाहर ऋण है तो यहाँ ऋण होगा। अब दो में से एक घटाएंगे तो यहाँ पर एक आएगा और यही हमारा आंसर होगा। तो इस तरीके से अगर कई कोष्ठक साथ में दिए गए हैं तो सबसे पहले हम रेखा कोष्ठक, फिर छोटा कोष्ठक, फिर मझला कोष्ठक और अंत में बड़ा कोष्ठक। ध्यान देना है अगर कोष्ठक के अंदर भी मिश्र संक्रियाएं दी गई हैं तो उनको सॉल्व करने, कोष्ठक को तोड़ने के लिए भी वही प्रक्रिया यानी भाग जोग का क्रम ही अपनाते हैं। तो इस तरीके से हमने आज आप सभी को इस वीडियो में मिश्र संक्रिया और कोष्ठक के से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण सवालों को हल कर सिखाने का प्रयास किया। आशा करता हूं कि ये सवाल आपकी समझ में आ गए होंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर करें और चैनल पर नए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ इसी तरह के सवालों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।